जानते हैं कि संक्षारण क्या होता है, क्योंकि मैंने इससे पहले वाले वीडियो में बता दिया है, सारी अभिक्रियाओं के बारे में मैंने बता दिया है। आज हम जानेंगे कि संक्षारण क्या होता है, ठीक है। तो संक्षारण वो होता है जब कोई धातु अपने आसपास अम्ल या किसी आर्द्रता यानी जो पानी होता है ना, उसके वाष्पन में जो सीलन होता है ना, सीलन समझ रहे होंगे आप सीलन का होता है, तो जब उसके संपर्क में आती है तो उस पर एक ऑक्सीजन की मोटी परत चढ़ जाती है, ठीक है, तो वो हो जाता है संक्षारण, समझे। तो जैसे मान लीजिए लोहा है, लोहा, अगर जो ये लोहा के ऊपर पानी पड़ जाएगा तो इस असर क्या हो जाएगा, उसमें मूर्छा लग जाएगा ना, मूर्छा, मूर्छा जिसको क्या कहते हैं संक्षारण, ठीक है। तो जब इस पर जब ऑक्सीजन लगी, ये समझ लो ऑक्सीजन लग गया तो ये क्या बन जाएगा, इसको क्या कहते हैं इंग्लिश में आयरन, आयरन, तो ये क्या बन जाएगा आयरन ऑक्साइड, यानी आयरन ऑक्साइड। तो जब कोई धातु अपने आसपास अम्ल या आर्द्रता के संपर्क में आती है तो उस पर एक मोटी लेयर जम जाती है, इसका क्या कहते हैं मोटी परत। जैसे ये लोहवा के ऊपर है ना, जो भूरी भूरी परत जम जाती है ना मुर्चवा की, जिसका कहते हैं मुर्चवा, तो वो क्या हो जाता है, वो संक्षारित हो जाता है ना। तो जब उसके ऊपर एक मोटी परत जम गई, उस ससुरा पानी के संपर्क में चला गया या फिर एसिड के संपर्क में चला गया, आप किसी भी लोहवा के ऊपर अगर जो उस पर नींबू निचोड़ दोगे ना तो उस पर भी एक जम जाएगा, क्योंकि नींबू का होता है, नींबू में साइट्रिक एसिड होता है ना, साइट्रिक एसिड। तो जब वो उस पर पड़ेगा ना तो उस पर क्या होगा, उस पर एक लेयर जम जाएगी, तो मुर्चवा की लेयर है ना, तो वो जम जाएगी ना, तो वो हो जाता है संक्षारण। अब जैसे यहाँ पर भी देख लो, ये जो होता है ना तांबा, तांबा का नाम सुना है ना, तांबा, तो तांबा के ऊपर ग्रीन परत यानी हरी परत चढ़ जाती है। तो जैसे ये है ना कापर, कापर को ही तांबा कहते हैं। तो जब ये ऑक्सीजन के से रिएक्शन करेगी, जैसे मान लीजिए जो हवाइया में छूट जाता है ना वाष्पीकृत, जैसे वो आर्द्रता होता है ना पनिया में, तो पनिया में ऑक्सीजन होता है कि नहीं होता है, उसका फार्मूला क्या है आप जानते हो ना, एच टू ओ, ठीक है। तो इसमें ये पनिया में हाइड्रोजन के दो मॉलिक्यूल होता है, मतलब हाइड्रोजन के इसमें दो अणु होता है और ऑक्सीजन का एक अणु होता है। तो ये जो कपरवा है ना, तो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर जाएगा, ठीक है। तो जब ये रिएक्शन करेगा तो क्या बना देगा, सी यू ओ यानी कॉपर ऑक्साइड, ठीक है ना। तो इस पे, इसके ऊपर कैसी परत जम गई, हरी परत, ठीक है ना। तो ये हो गया ना इसका संक्षारण। और जो ये होता है ना सिल्वर, सिल्वर यानी चांदी, चांदी के ऊपर कैसी भी परत जम जाती है, काली परत जम जाती है। जैसे वो जो पैली वैली होता है ना, घर में पहनते हैं, तो पहली तो देखा होगा आपने, तो जो पैलिया पर होता है ना, तो जो ये पैलिया पर जम जाता है ना, पैलिया पर कैसी परत जमती है, काली परत जमती है ना। तो जैसे ये का हो गया एजी, इसका जो नाम है सिल्वर का जो सूत्र होता है एजी, यानी एलिजेंडम से इसको लिया गया है, ये लैटिन भाषा है, पर इसको अपने लिए यहाँ पर एजी बना दिया गया है। तो जब ये ऑक्सीजन से रिएक्शन करेगी तो क्या बना देगी, एजीओ का हो गया सिल्वर ऑक्साइड, ठीक है ना। तो इसके ऊपर कैसी परत जम गई, काली परत है, क्योंकि जब वो होता है ना, वो ससुरा वो ऑक्सीजन से क्रिया बहुत कम करता है, क्योंकि उस सल्फर से ज़्यादा क्रिया करता है, ठीक है ना। जो सिल्वर है ना, ये सिल्वर, तो ये सल्फर से ज़्यादा क्रिया करता है, ये ऑक्सीजन से कम क्रियाशील होता है, इसलिए ये क्या करता है, सल्फर से क्रियाशील हो जाता है। तो इस सल्फर से जब क्रिया कर लिया तो इस पे क्या हो गया, उस पर ऊपर काली काली परत चढ़ गई ना, तो ठीक है, तो ये हो गया ना। उसके ऊपर जब बाद में धुलते हैं ना, ये एसिड वैसिड डाल के जो नम होता है ना, उसमें किस में डालते हैं, नींबुआ डाल के उस पर निचोड़ के धोते हैं, तो वो साफ हो जाता है ना सल्फर, ठीक है। तो इतना समझ में आ गया ना। तो जब इस संक्षारण होगा, जब कोई भी धातु अपने आसपास आर्द्रता और एसिड यानी अम्ल के संपर्क में आती है तो उस पर एक मोटी लेयर जम जाती है, वो ऑक्सीजन की एक लेयर जमा लेती है, ठीक है ना। तो जैसे ही क्या हो गया, लोहे पर भूरी परत चढ़ गई, यानी जो लोहा पर है ना वो मुर्चवा, तो मुर्चवा कैसा होता है, मुर्चवा भूरा भूरा होता है ना, तो ये हो गया ना लोहवा के ऊपर भूरी परत। अभी जो कापर है तांबा के ऊपर, तो तांबा के ऊपर भूरी परत नहीं चढ़ती है। तांबा को आप जब भी देखेंगे तो वो ससुरा हरा परत जमाएगा, उसके ऊपर हरा परत जमेगा, हरी परत, ठीक है। और जब ये है ना, ये चांदी है, चांदी, चांदी के ऊपर जब ये, जब इसका संक्षारण होगा ना, तो ये क्या बनाएगा, इसके ऊपर काली परत जम जाएगी, काली परत जम जाएगी, ठीक है। समझ में आ गया ना। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, बच्चे चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक की ओर। अगले टॉपिक का नाम है विकृत गंधिता। विकृत गंधिता क्या होती है?
विकृत गंधिता, ठीक है ना। तो चलिए अब हम विकृत गंधिता जान लेते हैं कि विकृत गंधिता क्या होती है, ठीक है, क्योंकि संक्षारण वाला टॉपिक तो खत्म हो गया, तो इसे आप जान ही जाएंगे, ठीक है। चलिए अब हम जानते हैं विकृत गंधिता क्या होता है, rancidity. अभी विकृत गंधिता क्या होता है, तो जो विकृत गंधिता होता है ना, तो जब कोई भी खाना है तो वो तेल और वसा से युक्त होती है। तो जब इसमें होता है ना, तो तेल और वसा से जब युक्त होती है तो ये क्या हो जाता है, उपचयित हो जाता है, यानी इसमें ऑक्सीजन से ही क्रिया कर लेता है, ठीक है। और इसमें क्या हो जाता है तो वो खराब हो जाता है, तो उसमें विकृत गंधी जैसे बास आने लगती है, जैसे वो खाना वाना होता है ना कि जब वो खराब हो जाता है, ठीक है, तो वही होता है विकृत गंधिता। समझ में आया ना। तो विकृत गंधित जब होगा तो इसीलिए उसमें क्या करते हैं कि जो इस चिप्स का पैकेट वैकेट होता है ना, तो उसमें उसको उसमें जब हवा भर देते हैं फुल कि उसमें चिप्स की जो पैकेटिया होती है ना, तो उसमें जो चिप्सिया होता है तो उसमें चिप्सिया कम हवैया ज़्यादा रहता है। तो वो कौन सी गैस होती है, नाइट्रोजन गैस होती है, क्योंकि नाइट्रोजन से वो विकृत गंधित नहीं होता है, क्योंकि जो उसमें अगर जो ऑक्सीजन डाल देंगे ना तो वो ऑक्सीजन से क्रिया करके विकृत गंधित हो जाएगा, ठीक है ना। तो जैसे कोई भी खाना है, या मान लीजिए अब कोई भी खाना है तो वो रखे रखे अगर जो उसको फ्रिज में रख दिया, फ्रिज में क्या होता है, फ्रिज में नाइट्रोजन गैस निकलता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है ना। तो जब फ्रिजिया में धर देते हैं तो वो ऑक्सीजन से क्रिया नहीं कर पाता है, तो इसीलिए वो नहीं खराब होता है, इसलिए इसको विकृत गंधित कहते हैं, ठीक है ना। तो जब कोई भी तेल वसा युक्त पदार्थ है तो उसमें उपचयन होता है, उपचयित हो जाता है, वो उसमें ऑक्सीजन जुड़ जाता है, ठीक है, तो वो हो जाता है विकृत गंधित। और इसको रोकने के भी उपाय होते हैं, जैसे जो सूर्य से आने वाली जो किरण होती है ना, तो उससे भी विकृत गंधित हो जाता है। तो इसीलिए हमें इसे सूर्य की किरण से बचाकर रखना चाहिए, और इसको है ना, तो इसको ऑक्सीजन से यानी हवा में न खुले नहीं रखना चाहिए, ठीक है। तो हो जाता है, इसे विकृत गंधित नहीं होता है, समझ गए ना आप। तो उसमें जो चिप्स के पैकेटों में जो चिप्स का पैकेट होता है, जो कुरकुरवा का होता है ना टेढ़े मेढ़े, तो उसमें कहाँ भरते हैं, उसके पैकेटिया है ना, तो उसके पैकेटिया में नाइट्रोजन गैस डाल देते हैं। नाइट्रोजन के अलावा अगर जो उसमें ऑक्सीजन डालेंगे ना तो क्या हो जाता, ससुरा वो विकृत गंधित हो जाता, यानी rancidity हो जाता ना। ठीक है, इतना समझ में आ गया ना। तो अब चलिए हम संक्षारण से भी बचाने के उपाय लिख लेते हैं। संक्षारण से कैसे बचाएं, तो संक्षारण से बचाने के लिए क्या करते हैं कि जो पेंट करते हैं ना, जो लोहवा का, जो लोहवा को पेंट करते हैं तो सोचा क्या करते हैं ताकि इसमें मुर्चा ना लागे। तो मुर्चा का मुर्चा कैसे लगता है, तो मुर्चा जब लगता है ना तो वो क्या हो जाता है, संक्षारण होता है तभी तो मुर्चा लगता है ना, समझ गए। और उसमें ग्रीस भी लगा दिया जाता है, ग्रीस भी लगा दिया जाता है, ठीक है ना। तो समझ गए ना, ग्रीस भी लगा दिया जाता है। तो ग्रीस भी लगाने से उसमें क्या होगा कि वो ऑक्सीजन से क्रिया नहीं कर पाएगा, तो इसलिए वो उस पर मूर्छा नहीं लगेगा, ठीक है ना, समझ में आ गया ना। तो अब चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने अगली टॉपिक की ओर कि कैसे समीकरण को संतुलित करें, साथ में समीकरण को कैसे संतुलित करें, ठीक है ना। समीकरण संतुलन, इतना समझ में आ गया ना, समीकरण संतुलन।